खबरदार, सावधान, होशियार, जरा संभल के जनाब। खास तौर से किताबों के शौकीन, फिल्मों के रसिया, उन्हें देखने के मुरीद, आप सब अपनी अपनी किताबों की रैक, अलमारी खंगाल लीजिए। ऐसा ना हो कहीं लियो तोलस्तॉय का विश्व प्रसिद्ध उपन्यास War एंड पीस, जी हाँ, जिसका हिंदी अनुवाद युद्ध और शांति है, वह ना रखा हो। कहीं आनंद पटवर्धन की बेहद अहम डॉक्यूमेंट्री फिल्म जय भीम कॉमरेड ना रखी हो। ये सब और इसकी लिस्ट बहुत लंबी हो सकती है, आपको स्टेट के खिलाफ अभियान चलाने वाला साबित कर सकती है। वैसे भी ज्ञान चक्षु खोलने, जिसे सरल शब्दों में कहें तो दिमाग की घंटी बजाने के दौर में विज्ञान और वैज्ञानिक सोच समझ को Ram Setu में डुबकी लगाने की जो होड़ चल रही है, ऐसे में NewsClick के कार्यक्रम खोज खबर में आप सबका स्वागत है। एक बहुत अहम खबर से हम अपना चर्चा शुरू कर रहे हैं। मुंबई हाई कोर्ट के न्यायाधीश जस्टिस सारंग कोतवाल ने कुछ किताबों, फिल्मों, लिटरेचर, इन सबको खतरनाक बताया। वह 31 दिसंबर 2017 में महाराष्ट्र के Bhima Koregaon हिंसा के मामले में गिरफ्तार वर्नॉन गोंजाल्विस की जमानत की सुनवाई के दौरान इन तमाम चीज़ों पर अपनी बात रख रहे थे। सुनवाई के दौरान जब गोंजाल्विस के ऊपर जो केस दर्ज किया जा रहा था, उनके घर से जो चीज़ें बरामद थीं उनको सामने रखा गया, जिनमें War एंड पीस थी, फिल्म थी, बाकी और सामग्री थी, तो जज साहब ने पूछा कि आखिर दूसरे देश के युद्ध की कहानी की पढ़ने की ज़रूरत क्या है। अदालत में पुणे पुलिस ने कबीर कला मंच द्वारा जारी सीडी, राजदमन विरोधी, Marxist archives, war and peace और भी कई सामग्री पेश की और इसके ज़रिए यह साबित करने की कोशिश की कि आरोपी देश के खिलाफ, स्टेट के खिलाफ युद्ध कर रहे थे या उनके खिलाफ अभियान चला रहे थे। यहाँ ध्यान देने की बात है कि जो अदालत है और ख़ास तौर से ये जो जज है, जो सिंगल जज बेंच इस मामले में सुनवाई कर रही थी, उनकी जमानत की सुनवाई की बात चल रही थी, वह किस तरह का बयान देते हैं, किस तरह से चीज़ें पूछते हैं। उन्होंने सीधे-सीधे कहा कि आप क्यों इन आपत्तिजनक सामग्री जैसे War एंड पीस, किताबों और सीडी को अपने घर पे रखते हैं। आपको अदालत को बताना होगा कि आखिर ये तमाम चीज़ें आपके घर पर क्यों थीं।
इससे कम से कम एक बात तो साफ है कि War एंड पीस को लेकर भी जब जानकारी इतनी कम है देश के एक हाई कोर्ट में, तो बाकी निचली अदालतों में जब इस तरह के केस चलते हैं और तमाम तरह की सामग्रियां पेश की जाती हैं, तो वहाँ पर जो युद्ध का माहौल बनाया जाता है इन कार्यकर्ताओं के खिलाफ, वहाँ इंसाफ कैसे और कब मिल सकता है, इस पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ है। हालांकि दिलचस्प बात यह है कि जब जज का यह बयान सामने आया, जज का यह सवाल सामने आया, खबरें छपी, तो सोशल मीडिया पे इस पे ज़बरदस्त बहसबाजी हुई। बहुत से लोगों ने अपने घर में रखी War एंड पीस, जो एक वर्ल्ड क्लासिक है, इसे, इसकी फ़ोटो खींची, फेसबुक, सोशल मीडिया, ट्विटर सब पे डाला और पूछा कि मेरे घर पर भी ये है, क्या इस आधार पर मुझे राष्ट्रद्रोही साबित किया जा सकता है? इस संदर्भ में एक चीज़ और बहुत दिलचस्प है कि सोशल मीडिया पर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी War एंड पीस के कुछ पन्ने पलटते हुए दिखाई देते हैं। इसे लोग शेयर कर रहे हैं और इसके ज़रिए यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर सोशल एक्टिविस्ट के घर में ये चीज़ें पाई जाना स्टेट के खिलाफ युद्ध का ऐलान है, तो क्या देश के प्रधानमंत्री के हाथ में War एंड पीस होना वही संकेत नहीं देता? इसी क्रम में एक जो छोटी सी खबर आई और जो बहुत चिंताजनक है, वह आई है राजस्थान से। राजस्थान में जनवादी लेखक संघ के जो सचिव हैं, युवा कहानीकार हैं संदीप मील, उन्हें सीकर से पुलिस ने गिरफ्तार किया। जिस तरह से यह गिरफ्तारी हुई है, जिस तरह के उनके ऊपर आरोप बताए जा रहे हैं कि लगाए गए हैं कि वो आंदोलन में शामिल थे, तमाम तरह के लिटरेचर छाप रहे थे जो कि लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहे थे, वह निश्चित तौर पे हमें और आपको चिंतित करने के लिए काफ़ी है। इसी बीच हम पाते हैं कि हमारे दिमाग के जो दरवाजे थोड़े बहुत खुले इतने सालों में, उन्हें बंद करने के लिए एक बार फिर Ram Setu, आयुर्वेद, गाय, गोबर, एटम, वेद, सारी चीज़ें दोबारा से हम पे थोपी जा रही हैं और इसका जिम्मा सीधे सीधे देश के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने उठा रखा है। वह देश के तमाम संस्थानों में जाके, IIT में जाके, वैज्ञानिक संस्थाओं में जाकर यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें विज्ञान में कुछ भी नया करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब कुछ हमारे जो पूर्वज हैं, हमारी जो गाथाएं हैं, इन सब में मौजूद है। आखिर यह जो विज्ञान विरोधी माहौल है, यह क्यों बनाया जा रहा है? सरकार एक एजेंडे के तौर पे लगातार इन तमाम अवैज्ञानिक बातों को हमारे सामने क्यों थोपना चाहती है? इस बारे में हमने बातचीत की NewsClick के editor in chief Prabir Purkayastha से, जो खुद, जिनका गहरा ताल्लुक विज्ञान से रहा है, जो तकनीक में सिद्धहस्त हैं और लंबे समय से इन मुद्दों पर काम करते रहे हैं। एचआरडी मंत्रालय जब से संभाला है निशंक जी ने, रमेश पोखरियाल निशंक जी ने, तब से वो लगातार जो बयान दे रहे हैं, IITs में जाके बयान दे रहे हैं, कभी वो Ram Setu पर अभी आए, उससे पहले आयुर्वेद पर आए, उससे पहले एटम पर आए, ये सिलसिला लंबा चालू है। और आखिर क्यों उनको लग रहा है कि सब कुछ पहले था, अभी हमारे पास कुछ और करने के लिए नहीं है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि इनकी विज्ञान विरोधी जो चिंता है इससे शुरू होती है कि भविष्य में कुछ भी करना है भूत में हो चुका है, तो इसीलिए भूत ही हमें रिसर्च करना पड़ेगा, उसी का शोध करना पड़ेगा, भविष्य के लिए शोध करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक तो है कि आप एक माइथोलॉजिकल पास्ट को लेके एक क्या कहते हैं फॉल्स नेशनलिज्म का आप माहौल बनाना चाहते हो। उसका उद्देश्य यह है कि आप अपने आप को और बड़ा करके आंकना चाहते हो, और क्योंकि आप Mythology ऑफ द पास्ट को Mythology ऑफ द प्रेजेंट से जोड़ना चाहते हो, तो एक तो इसका ये उद्देश्य है, जैसे मैं कहूँगा फॉल्स नेशनलिज्म का इस तरह से एक माहौल बनाना या कोशिश कर बनाने की कोशिश करना। अगर आप देखें तो पहले भी प्रधानमंत्री इन चीज़ों की बातचीत कर चुकी है, गणेश का सर सर प्लास्टिक एलिफेंट का हेड ट्रांसप्लांट हम करते थे पहले, जेनेटिक्स हमारे पास थी, गा, गांधारी की सौ बेटे जेनेटिक्स कुछ करके का मैजिक करके निकला है, फलाना धमाका है, तो बहुत पहले की है।
सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी हमारे पास थी,
पर अब जो है Ram Setu की जैसी बात कर रहे हैं, Ram Setu की बात बार बार आती है, तो Ram Setu को ये जैसे अगर आप देखें तो एक ऐसा फॉर्मेशन है जो समुद्र जब नीचे था, काफ़ी नीचे था, तब ये लिंक श्रीलंका जो अभी सिंघल सिंघल का नाम है, उससे अब साउथ एशिया का एक ब्रिज था। इसके अलग अलग नाम से घोषित घोषणा है, नाम नामकरण पे मैं नहीं जाना चाहता हूँ, पर अगर आप देखें इस तरह के लैंड मासेस से जो जुड़ना ये समुंदर के लेवल के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये करीब एक लाख अस्सी हज़ार साल पहले कभी श्रीलंका साउथ एशिया में इस तरह का लैंड ब्रिज रहा होगा। तो राम अगर जो अभी हिस्टोरिकल जो हमारे पास रेमिनेंट्स मिलते हैं, जहाँ पर आप आर्कियोलॉजिकल कह सकते सिविलाइजेशन की निशानी मिलती है, मोहनजोदड़ो हड़प्पा भी करीब पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार साल पहले, और इसके पहले एग्रीकल्चर कोई शहरी जीवन में नहीं थी, एग्रीकल्चर भी दो ढाई हज़ार उसके साल पहले की है। महेंद्रगढ़ जहाँ पर आपका पहला आपका मिलता है एग्रीकल्चर, वो भी हमारे यहाँ पर करीब दस हज़ार साल पुरानी है। तो एक लाख अस्सी हज़ार साल पहले वानर सेना राम जो है वो कल्पना है, और Mythology को इस तरह से विज्ञान के साथ उसको जोड़ना ये पूरी तरह से न कि सिर्फ गलती है, बल्कि एक हमारे अंदर ये भी पैदा करना है कि वैज्ञानिक सोच ही गलत है, क्योंकि हमारे पौराणिक सोच जो है वही असलियत है।
हम्म। जब हम और आप बात कर रहे हैं उस समय भी कश्मीर सुलग रहा है। देश की सबसे बड़ी कैद में तब्दील हुआ कश्मीर लगातार जमहूरियत की मांग कर रहा है, लगातार खाने की मांग कर रहा है, लगातार जिंदा रहने के अधिकार की मांग कर रहा है। न्यूज़ क्लिक की टीम कश्मीर गई, वहाँ पर उसने बातचीत की, कुछ बहुत अंदर तक जाकर फुटेज जुटाए, बहुत मुश्किल से वापस आई, वह आप अभी देखेंगे।
जैसे ही सात बजते हैं हमारे यहाँ दहशतगर्दी शुरू हो जाती है, मिलिट्री उतरती है, हमारे लड़कों को मारती है, लड़कियों को मारती है।
रात को हमें ड्यूटी देनी पड़ती है क्योंकि they are trying to get in. जो भी इंजर्ड होता है हम उसको हॉस्पिटलाइज नहीं करते हैं, तो हमें खुद ही उनका इलाज करना पड़ता है। हमारे पास मेडिकल की सहूलियत नहीं है, हमारे पास अभी फूड सप्लाई नहीं है।
लेकिन दूसरे मीडिया घरानों और फैक्ट फाइंडिंग संगठनों ने साबित किया कि विरोध प्रदर्शन हुआ था। विरोध प्रदर्शन की जगह श्रीनगर के सौरा में आचार गांव की जनाब साहिब मस्जिद थी। अनुच्छेद 370 की बात करने वाले पोस्टरों और गूगल मैप्स पर इन जगहों की क्रॉस रेफरेंस से यह साबित हुआ। इसी बीच गृह मंत्रालय की तरफ से जिस प्रदर्शन को पहले खारिज किया गया था, उसे बाद में स्वीकार कर लिया गया और यह भी माना गया कि इस दौरान झड़पें हुई थी। उसी शाम न्यूज़ क्लिक की एक team Sher Kashmir institute of medical hospital पहुंची, जहां पर घायल लोगों को भर्ती किया गया था। उन्होंने भी यह बताया कि रैली हुई थी, जहां सुरक्षा बलों ने आंसू गैस के गोले छोड़े और पैलेट गन भी चलाई।
हमारे बहुत लोग जख्मी थे, सोरा पुलिस ने हमने छोड़ा, पुरअमन जुलूस था। जो सौदपुरा पहुंचा और वहां एस एच ओ आ गया, हमने उसको कहा ये पुरअमन प्रोटेस्ट है, हमें छोड़ दो, हम यहाँ ही तक जाएगा, इसके बाद हम वापस जाएगा। लेकिन जहां वहां एस एच ओ था उन्होंने अंधाधुंध पैलेट और शेलिंग किया।
यहाँ से भी फायरिंग हुई, वहाँ से भी फायरिंग, बीच में बीच में लोग फंसे, जो औरतें थे, औरतें बहुत थे, वो पानी में डूब गए आईवरतल में और संगम इलाके में भी बहुत है इस टाइम। एंबुलेंस को भी एंबुलेंस मुराका हमने कोशिश की एंबुलेंस लाने के लिए, वो भी नहीं छोड़ा इन लोगों ने।
कश्मीर से जो खबरें आ रही हैं वह निश्चित तौर पे दिल दहलाने वाली हैं। वहाँ पर जो मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं वो पूरी तरह से रुकी हुई हैं। लोग दवाइयों के लिए परेशान हैं, कीमों के लिए परेशान हैं, महिलाओं के बड़े पैमाने पर मिसकैरेजेस हो रहे हैं, लेकिन उन तक न इलाज पहुँच पा रहा है, न दवाइयाँ पहुँच पा रही हैं। ऐसे में एक जो डॉक्टर हैं उमर सलीम अख्तर, उन्होंने प्रधानमंत्री से लिखा कि एक बच्ची को कीमो की ज़रूरत है, वह कैंसर की पेशेंट है। जैसे ही उन्होंने यह अपनी अपील लिखी, कुछ ही समय बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। यह किस तरह का लोकतंत्र है, यह किस तरह का विकास है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री Amit Shah इस वादी को देना चाहते हैं। कश्मीर की ही तरह Assam, Assam में रहने वाले लोग, उनकी पीड़ा हमारे जहन में दर्ज ही नहीं हो रही है। Assam में national register for citizens NRC को प्रकाशित करने की अंतिम तारीख 31 अगस्त है और इससे वहाँ के निवासियों का दुख दर्द और चिंता इतनी ज़बरदस्त ढंग से बढ़ गई है जिसका अंदाज़ा हम और आप नहीं लगा पा रहे हैं। ऐसे अनगिनत बच्चों का भविष्य अधर में लटका हुआ है जिनका जन्म 3 दिसंबर 2004 के बाद हुआ है और उनके दोनों माता-पिता का नाम या उनके ख़ानदान में किसी का भी नाम डी वी यानी डाउटफुल वोटर में नहीं है। ऐसी ही एक दिल को दुखाने वाली कहानी 14 साल की मासूम बच्ची के सामने आई है जिसका नाम है नयन मोनी दास। वह Assam के सिलचर शहर में एक रिफ्यूजी सेटलमेंट कॉलोनी में रहती है। उसका नाम 31 अगस्त को प्रकाशित होने वाली लिस्ट में शामिल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसके दादा स्वर्गीय प्रसन्ना दास का नाम डाउटफुल वोटर की सूची में था। ऐसे हजारों मामले हैं जिन पर हम बतौर भारतीय नागरिक चिंतित नहीं हो रहे। आइए अब चलते हैं बुलंदशहर। जी हाँ, बुलंदशहर Uttar Pradesh का वह शहर जहां पिछले साल 3 दिसंबर 2018 को एक इंस्पेक्टर की सरेआम दिन दहाड़े भीड़ ने हत्या कर दी थी, मारा पीटा था और फिर गोली मार दी थी। इंस्पेक्टर का नाम है Subodh Kumar Singh. हमने इनके परिजनों से मुलाकात की और इसकी वजह यह थी कि इस हत्या में शामिल, इस हिंसा में शामिल जो लोग थे उन्हें हाई कोर्ट से, Allahabad High Court से जमानत मिल गई, जबकि उनके ऊपर एनएसए लगा हुआ था। सिर्फ जमानत ही नहीं मिली, जब जमानत मिलके वे बाहर आए तो जो वीडियो जारी हुआ, वीडियो तमाम जगहों पर प्रचलित हुआ, वायरल हुआ, उस वीडियो में दिखाया गया कि किस तरह से लोग उन्हें फूल माला पहना रहे हैं, किस तरह से लोग उनका स्वागत कर रहे हैं, जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। इस वीडियो ने इस परिवार को भीतर तक हिला कर रख दिया। हमने बात की उनके परिजनों से ताकि यह जान सकें कि वो जो पिछले 8-9 महीने से कोशिश कर रहे हैं कि इस हत्या में जो शामिल थे लोग थे उन्हें सजा मिले, लोग भूले नहीं, वो किस तरह से देखते हैं इस पूरे घटनाक्रम को। आखिर वे कौन लोग हैं जो हत्यारों को फूलमाला पहना रहे हैं। इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि जब लिंचिंग के मामले होते हैं, लोग बाहर आते हैं, मंत्री अंदर तक जाते हैं उनसे मिलने के लिए, मंत्री के घर में वो लोग आते हैं, फूल मालाएं पहनाई जाती हैं। लेकिन यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ मरने वाला कोई साधारण भारतीय नागरिक नहीं है। यहाँ हम बात कर रहे हैं इंसपेक्टर सुबोध कुमार सिंह की, जो लंबे समय से इस सिस्टम का हिस्सा थे। 21 साल से अधिक इस सर्विस उनकी थी। जब उनकी हत्या होती है तब भी जो हत्यारे हैं, भीड़ में शामिल लोग हैं, वे छूटते हैं और पूरे दबंगई के साथ समाज का एक हिस्सा उनके साथ होता है। छूटने वाले लोग, उनके नाम हम जानते हैं कौन हैं, हम जानते हैं वो किस पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए हैं, हम जानते हैं कि भाजपा के साथ उनके क्या रिश्ते हैं, हम जानते हैं कि Bajrang Dal के साथ उनके क्या रिश्ते हैं। आइए देखिए ये वीडियो।
अब मुझे जहाँ तक लगता है पुलिस की कार्रवाई में तो कोई कमी नहीं रही है, लेकिन जो एसपीओ हैं वो Allahabad High Court में बैठे हैं, शायद उन्हीं से कुछ कमज़ोरी हुई है, वरना क्योंकि आगे का केस तो उन्हीं को ही देखना था। पुलिस जब चार्जशीट फाइल कर दी थी उसके बाद तो लॉयर्स, सरकारी लॉयर ही देखेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब पता नहीं क्या हुआ है कि इतनी जल्दी ज़मानत मिल गई।
हम्म, हम्म।
राष्ट्रद्रोह से तो एक साल तक ज़मानत नहीं मिलती है, इनको छः महीने में ज़मानत मिल गई।
कल एक लोगों को मेरे पास फ़ोन आता है तो वो वही पॉलिटिक्स बाजी ज़्यादा हुई है इसमें, इसलिए ये सब कुछ हो रहा है और कुछ
इसमें
पॉलिटिक्स बाजी आप देख नहीं रहे कितनी पॉलिटिक्स बाजी हो रही। तो जस्टिस नाम की चीज़ नहीं है, पॉलिटिक्स करा कर चिपटे हैं, अपना फ़ायदा, हर किसी की जान का फ़ायदा उठा, फ़ायदा तो ना उठाओ अगर उस, कुछ उसके लिए कुछ कर नहीं सकते तो। हाँ, अगले की जान गई, उसका घर गया, तबाह हुआ, परेशान परिवार हो रहा है।
तुम अपने मजे लूट रहे हो, हमारा फ़ायदा कैसे? मैंने उनको चैलेंज किया, मैंने कहा भैया एक बात बताओ, ये पॉलिटिशियंस क्या अब पुलिस वालों की लाइफ एक दिन भी जी सकते हैं? उनके चैलेंज देती हूँ आप लोगों को, जो पुलिस वाला सुबह से लेकर शाम तक जो झेलता है, आप लोग एक दिन के लिए झेल कर दिखा दो मुझे, मैं आपके पैर छू जाऊंगी। तो वो कहते हैं भैया हमें माफ़ करो। मैं तो फिर कहते ही क्यों हूँ?
और ये बाहर आते हैं तो ये एक एग्जाम्पल सेट करता है कि कोई कुछ भी बड़ा बवाल कर दे वो बाद में बाहर आ जाएगा। यही तो बहुत बड़ी दिक्कत है। एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए था कि ऐसे लोग जो कानून तोड़ेंगे, इतना बुरा मजाक बनाएंगे समाज का, उन्हें कभी बाहर ही नहीं आना चाहिए। ये मुझे ये समझ नहीं आता कि वहाँ के लोगों को क्या सोच के बैठे हैं ये लोग, उनको हीरो मान रहे हैं। उन्हें नहीं समझ में आता ये किस कारण पीछे थे जेल में, किस कारण सात आठ महीने तक ये जेल में बंद रहे थे, किस कारण जब पुलिस रेड डाल रही थी तब ये भागे हुए थे।
ये जो सवाल उठे हैं, इन सवालों पे हमने तफ्तीश की, हमने इन्वेस्टिगेशन किया, हमने बातचीत की और इस पर हम एक बड़ी खबर के साथ आपसे फिर होंगे रूबरू। इस पर एक बड़ी खबर, विस्फोटक सवाल आपके सामने रखेंगे और बताएंगे कि जो पूरा सिस्टम है वह किस तरह से हाथ जोड़े हुए है हत्यारों और हिंसा करने वालों के साथ। उसके लिए इंतज़ार करिए हमारी अगली रिपोर्ट का। खोज खबर में बस इतना ही। बहुत ज़रूरी है कि हमारा और आपका रिश्ता बना रहे। आप देखें NewsClick, आप देखें खोज खबर, इसे लाइक करें, इसे दूर तक शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि सच जिंदा रहना बहुत ज़रूरी है और सच से जुड़े हुए सवाल पर बात करना बेहद ज़रूरी है। शुक्रिया।